तो बच्चों, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे DOE की तरफ से प्रोवाइड किए गए क्लास नाइन्थ के लिए mission mathematics question of the day की वर्कशीट को, जो कि 22 november 2024 डेट के लिए है, दोनों मीडियम में एक साथ। इससे पहले कि सभी वर्कशीट और असेसमेंट का सॉल्यूशन दोनों मीडियम में अपलोड है, अगर आपने नहीं देखा तो कमेंट में प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी, ओपन करके देख सकते हो, तो देख लेना। सीधा आ जाओ क्वेश्चन पर। ओके, क्वेश्चन है describe any two examples in which we will compute surface area of an objects and two examples in which we will compute volume of objects. किन्हीं दो उदाहरणों का वर्णन करें जिसमें हम किसी वस्तु के पृष्ठीय क्षेत्रफल की गणना करेंगे और दो उदाहरणों का वर्णन करें जिसमें हम वस्तुओं के आयतन की गणना कर सकते हैं। मतलब कि दो एग्जाम्पल बताने हैं, एक में आपको पृष्ठीय क्षेत्रफल मेंशन करना है यानी कि सरफेस एरिया, दूसरे में आयतन यानी कि वॉल्यूम। तो ध्यान से देखो सॉल्यूशन। ओके,
तो सॉल्यूशन देखो ध्यान से। सबसे पहले पृष्ठीय क्षेत्रफल के लिए हिंदी में, तो मतलब हमें दो उदाहरण देना है जहाँ पर पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना हो। तो लिखा है नोटबुक को कवर करने के लिए कागज़ की आवश्यकता, मतलब उतने ही कागज़ की ज़रूरत होगी नोटबुक को कवर करने के लिए जितना नोटबुक का पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा। तो एक उदाहरण ये हो गया। दूसरा, बोतल पर स्टिकर चिपकाना, मतलब बोतल के पृष्ठीय क्षेत्रफल के बराबर ही हमें स्टिकर की ज़रूरत होगी। तो इन दोनों उदाहरण में पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात हो रही है। इंग्लिश में लिखोगे for surface area, first paper required to cover notebook, second में पेस्टिंग स्टिकर ऑन बोतल। ठीक है, इसके बाद में आयतन के लिए, तो हिंदी में लिखोगे आयतन के लिए पहला, स्विमिंग पूल को भरने के लिए पानी की मात्रा, मतलब हम स्विमिंग पूल में उतना ही पानी भर सकते हैं जितना स्विमिंग पूल का आयतन होगा। तो यहाँ पर आयतन की बात हो गई। ठीक है, उसके बाद में सेकंड उदाहरण दोगे आप, डिब्बे को भरने के लिए तेल की मात्रा, मतलब उतना ही तेल चाहिए जितना डिब्बे का आयतन होगा। ठीक है, तो यहाँ पर भी आयतन की बात होगी। इंग्लिश में लिखोगे for volume, amount of water required to fill swimming pool, second में amount of oil required to fill oil can. ठीक है, तो ये आपके दो उदाहरण हो जाएंगे आयतन के लिए, जहाँ पर हमको आयतन की ज़रूरत पड़ेगी, आयतन निकालना होगा। और ये दो एग्जाम्पल आपके हो जाएंगे पृष्ठीय क्षेत्रफल के लिए, जहाँ पर हमको पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना होगा। ठीक है, तो इतना ही था इस वर्कशीट में। अपने मीडियम का ध्यान देते हुए लिख लो, कहीं पर कोई डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.